आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
प्रश्न दिया गया है, यदि किसी व्यक्ति ने दो वस्तुएँ ए चालीस प्रतिशत लाभ पर, बी बीस प्रतिशत हानि पर पूर्ण सौदे में उसे रुपये अट्ठारह का लाभ प्राप्त हुआ। यदि एक की लागत मूल्य बी से 140 कम हो तो बी का लागत मूल्य कितना रहा होगा? देखिए हमारे पास दो वस्तुएँ दी गई है, ए है, दूसरी हमारे पास दी गई है बी। इनका लागत मूल्य मान लेते हैं, यानी क्रय मूल्य की बात करते हैं हम। सबसे पहले इसने कहा है चालीस प्रतिशत लाभ पर बेची है, तो चालीस प्रतिशत के अगर हम बना देते हैं भिन्न तो चालीस बटे सौ रहा होगा। चालीस बटे सौ को जीरो से जीरो काटते हैं तो दो बटे पाँच रहा होगा। इसको हम क्रय मूल्य कहते हैं। क्रय मूल्य का मतलब ये भी हो सकता है कि ये हमारे पास ओरिजिनल यानी वास्तविक संख्या है, वास्तविक नंबर है। अगर हमारे पास क्रय मूल्य ए का पाँच था तो इस पर लाभ हुआ है, तो विक्रय मूल्य लाभ कितने का हुआ है? लाभ या हानि यहाँ पर लिख लेते हैं, लाभ और हानि। ये लाभ और हानि हुई है यहाँ पर किसकी? दो की हुई है। विक्रय मूल्य कितना हो जाता है देख लेते हैं। विक्रय मूल्य जुड़ जाएगा, जुड़ जाएगा तो कितना हो जाएगा? सात। ए के लिए हमारे पास समझ में आ जाती है बात। अब बी पे देखते हैं तो बी बीस प्रतिशत है, बीस प्रतिशत का मतलब एक बटे पाँच हो जाएगा, इसलिए पाँच है, हानि है तो पाँच से कितना हो जाएगा? चार हो जाएगा। तो ये पाँच है, एक की हानि है तो ये कितना हो जाएगा हमारे पास? चार हो जाएगा। इसने कहा है पूरे सौदे में, अब हम देख लेते हैं क्रय मूल्य हम मान लेंगे वास्तव में अगर पाँच एक्स रहा होगा तो दो एक्स की हानि हो जाएगी और विक्रय मूल्य हो जाएगा हमारे पास सात एक्स। इसी तरह अगर यहाँ पर पाँच वाई रहा होगा तो वास्तव में माइनस वाई यानी माइनस वन वाई हो जाएगा और ये हो जाएगा चार वाई। इस तरह से हम कह सकते हैं। तो पूरे सौदे में उसे कितना हुआ है? एक अट्ठारह रुपये का लाभ हुआ है। तो हम कह सकते हैं दो एक्स में से जब हम वाई घटाते हैं तो बराबर कितना आ जाएगा? अट्ठारह आ जाएगा। समीकरण नंबर एक। दूसरा हमें दिया गया है कि यदि ए का लागत मूल्य बी के लागत मूल्य से 140 कम हो तो पाँच वाई में से पाँच एक्स घटा देंगे तो बराबर 140 हमें दिया गया है। तो पाँच वाई माइनस पाँच एक्स बराबर 140 हमें दिया गया है। अगर हम y माइनस एक्स देखते हैं तो बराबर पाँच से इसको काट सकते हैं तो अट्ठाईस आ जाएगा, पाँच दूना दस, पाँच अट्ठे चालीस, तो अट्ठाईस आ गया। अब हमें पूछा क्या गया है? पूछा गया है बी का कितना क्रय मूल्य है, तो बी का क्रय मूल्य कितना है यहाँ पर? पाँच वाई है, ऐसा कह सकते हैं। तो पाँच वाई की वैल्यू निकालनी है तो इसका मतलब एक्स हमें समाप्त करना पड़ेगा। अगर एक्स समाप्त करना पड़ेगा हम दो से गुना कर लेते हैं, दो से गुना करेंगे तो ये दो वाई आ जाएगा प्लस का, यहाँ पर प्लस दो एक्स माइनस का दो एक्स आ जाएगा। दो से गुना कर लेते हैं समीकरण में, दो समीकरण में इसमें गुना करते हैं दूसरी में तो हमारे पास कितना आ जाएगा? दो वाई।
दो एक्स छप्पन। और अब हम देखते हैं यह है हमारे पास दो एक्स माइनस वाई बराबर अट्ठारह। दोनों को हम देखते हैं एक जुट कट जाएगा। अगर हम समीकरणों को जोड़ देते हैं, समीकरणों को जोड़ने पर ये दोनों कट जाएंगे तो हमें पता चलेगा कि यहाँ पर बचेगा y, ये हमारे पास y बचेगा और ये बच जाएगा आठ छः चौदह का चार का हासिल लगा एक, पाँच छः और एक सात चौहत्तर। तो y बराबर कितना हो जाएगा, चौहत्तर हो जाएगा। पूछा है हमारे पास क्रय मूल्य तो कितना था, पाँच वाई, तो क्रय मूल्य बराबर बी के बारे में कह रहे हैं पाँच वाई, पाँच गुना वाई बराबर पाँच गुना वाई की वैल्यू कितनी है, चौहत्तर है, बराबर ये हो जाएगा हमारे पास पाँच चौका बीस की जीरो हासिल दो, पाँच सत्ते पैंतीस और दो सैंतीस, तीन सौ सत्तर। यही हमारा उत्तर है। अगर हम ऑप्शन में देखते हैं तो ऑप्शन में ऑप्शन नंबर चार हमारा सही उत्तर रहा है। धन्यवाद।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।